Bank Nifty और निफ्टी के डेली एनालिसिस में आपका स्वागत है। आज मार्केट ने अपना क्लोज दिया है 43,894। लगभग बहुत दिन ये तारे टिमटिमाने के बाद आज एक बहुत बड़ा उल्का पिंड गिरा है मार्केट पे। कहने का मेरा अर्थ है, जिन लोगों ने मेरे डेली एनालिसिस के वीडियो देख रहे होंगे तो मैंने कई बार कहा था कि मार्केट जब तक इस रेंज में है, ये रेंज कौन सा था, जरा इस रेंज को आप जरा ध्यान से देखेंगे, बहुत अच्छी तरीके से आप पाएंगे कि लगभग ये 8-10 दिन, कल को छोड़ के 8-10 दिन लगातार मार्केट में बहुत बड़ा गैप अप गैप डाउन, जब तक मैंने ये भी कहा था आपसे <clears throat> जब तक मार्केट में बहुत बड़ा गैप डाउन गैप अप होगा तब तक आपको बहुत छोटा पैमाने पे काम करना पड़ेगा। जिस दिन मार्केट फ्लैट ओपन होगा आपकी उस दिन लॉटरी लगेगी। किस्मत से आज का दिन निकला है आपका एक्सपायरी का, वो भी Bank Nifty में, और आज बिल्कुल फ्लैट ओपन हुआ था, 0.01% के दाम पे मार्केट आज खुला था। वहां से जो बहुत शानदार एक मार्केट ने शुरुआत में जो गिरवा, गिरावट दिखा के जो 300 के नीचे सस्टेन हो गया था, वहीं पर मार्केट ने बहुत लोगों को ये कह दिया था कि देखिए आज हम नीचे की ओर का रुझान रखते हैं, तो गलती से आज बहुत ज्यादा कॉल के तरफ आप ना जाए, बहुत बड़ा पछताएंगे। उसका कारण देखिए, मैंने आपको कल यहाँ पे दो चीजें करके दिखाया था। सबसे पहले यहां पर मैंने आपको दो जोन बनाया था। सबसे पहला जोन मैंने बनाया था यहाँ पे एक रेजिस्टेंस का, जो रेजिस्टेंस बड़ा इंपॉर्टेंट जोन था रेजिस्टेंस का, ये वाला जो जोन था, ये पूरा जोन था रेजिस्टेंस का। जब तक मार्केट इस रेंज को, मैंने ये कई बार कहा है, जब देखिए जब तक मार्केट इसके ऊपर यहां पे इस, इस दरमियान नहीं, जब तक मार्केट इस, इस शैडो के अंदर, इस क्लाउड के अंदर मार्केट जब तक रहेगा तब तक आपको बहुत बड़ा कुछ हो नहीं सकता। और मैंने यहाँ पे और एक, यहाँ पे मैंने बेस बनाया था आपके सपोर्ट का, और वो सपोर्ट मैंने पहले ही तय कर रखा था कि आपका शुरुआत का ये वाला सपोर्ट था, क्योंकि ये एक सपोर्ट बहुत स्ट्रांग बना हुआ था, ये वाला जो आप सपोर्ट देख रहे हैं। लेकिन इस सपोर्ट की, ये सपोर्ट जिस समय ब्रेक होगा, ये सपोर्ट क्यों ब्रेक हुआ, क्योंकि पिछले दिन के इस बारे में भी बहुत हम डिटेल में बात करेंगे। फिलहाल अग-, अभी अगर आप सपोर्ट की बात करते हैं तो ये वाला सपोर्ट को थोड़ा सा ध्यान दीजिए, ये वाला सपोर्ट अब फिलहाल बहुत ज्यादा स्ट्रांग रहेगा। ये जो सपोर्ट आया है अभी, ये सपोर्ट बहुत स्ट्रांग है अभी। जब तक अब इस सपोर्ट को मैं इसका कलर थोड़ा बदल देता हूं तो आपको चीजें और यहाँ पे चीजें समझ में आ जाएगी। देखिए इसको मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर कर दिया है। अब देखिए, अब ये जो सपोर्ट बना है ना, इसको याद रखिएगा, मार्केट इस लेवल को बहुत ज्यादा अभी रिस्पेक्ट करने वाला है। अब जब तक मार्केट इस रेंज को, ये जो मैंने सपोर्ट बनाया है, इस सपोर्ट के नीचे जब डेली बेस पे मार्केट काम करना शुरू करेगा, देखिए अभी भी बायर्स के हाथ में है मार्केट। आज की गिरावट, कल की गिरावट को आप ये मत समझिए कि मार्केट में 200-300 पॉइंट का एक करेक्शन आया है तो मार्केट बहुत ज़्यादा यहाँ पे आ, आपको और नीचे ले जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होगा। ये मार्केट का एक एक नज़रिया होता है। देखिए बहुत दिन से इस लेवल पे काम हो रहा था, तब जाके एक यहाँ पे एक बहुत बड़ा आज हरकत हुआ है। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं होगा कि अभी और भी ज्यादा कल ऐसा ही होगा। अब कल अगर फिर से देखिए, कल अगर फिर से गैप डाउन खुलता है तो आपके पास एक और चीजें होगा। ये, ये हम ऐसा कह सकते हैं, एक सोच हो सकता है कि अगर कल गैप डाउन होता है, फिर अगर मार्केट नीचे की ओर चला जाता है तो हमारे पास अब अगला लेवल कौन सा होगा? वो अगला लेवल आएगा आपका ये वाला जोन। ये कौन सा जोन है? ये है 43,400 का। अब मार्केट अपने आप को तैयार कर रहा है, अगर इसको नीचे जाना है, याद रखिएगा अब इसका अगला लेवल होगा 43,400 का। अब ये वाला सपोर्ट ना बहुत ज्यादा स्ट्रांग होगा क्योंकि मार्केट ने अपना एक पड़ाव अभी पार करके आया है। देखिए इंट्राडे में होता क्या है, हर कैंडल आप कोई भी टाइम फ्रेम पे काम करेंगे तो दूसरा कैंडल लग के होता है, पर जब डे टाइम फ्रेम पे आप देखते हैं तो गैप अप गैप डाउन के वजह से आपको कभी कभार सपोर्ट या रेजिस्टेंस मार्केट ब्रेक करता हुआ या तो ऊपर चला जाता है या तो नीचे चला आता है। आपको समझ में मैंने क्या कहा? मैंने आपको यह कहा है कि कल अगर मार्केट गैप डाउन खुलेगा तो मार्केट यहां पे अगर खुल जाए ना, मतलब forty three thousand, forty three thousand six hundred और 60 के आसपास अगर खुलता है तो ये सपोर्ट ऑलरेडी ब्रेक हो जाएगा। आप समझ रहे हैं? ये सपोर्ट ऑलरेडी अगर एक बार अगर ब्रेक हो गया तो यहाँ पे वो जो आपने देखिए देखा होगा कि भेड़िए किस तरीके से जाके टूट पड़ते हैं खाने पे, जो जंगल में जो भेड़िए होते हैं, आपको दिखेगा कि यहाँ पे सेलर्स इतने कसी तादाद में आ जाएंगे मार्केट को दबाने के लिए, क्योंकि यहाँ पे एक बार उनको एक मौका चाहिए। एक तो दो दिन से वो मौका ले चुके हैं। कैसे देखिए, रेजिस्टेंस के पास मार्केट जैसा ही यहाँ पे पहुंचा, धक्का देके यहाँ पे नीचे लेके आया। तो ऐसे जगह पे मार्केट अब आया है कि मार्केट अभी और नीचे जाने की, देखिए अभी भी मौका है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ कि कुछ भी नहीं हो सकता है या मार्केट कंसोलिडेट करेगा। पर हाँ, जब तक मार्केट इस रेंज के अंदर रहेगा, याद रखिएगा, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, अगर मार्केट में बहुत बड़ा गैप अप गैप डाउन, ये बहुत बड़ा का अर्थ क्या होता है? बहुत बड़ा का अर्थ होता है सीधा सीधा 200 से लेके 400 के बीच में अगर आप मार्केट अगर खुलता या बंद होता हुआ दिखता है ना, तो समझ जाइएगा कि वहां पर आपको बहुत ज्यादा पैसा वहां पे बनेगा नहीं, मार्केट बहुत एक्सट्रीम वोलेटाइल होगा या मार्केट बहुत स्लो हो जाएगा, वोलेटिलिटी होगा। वोलेटिलिटी का यहाँ पे अर्थ ये नहीं कि मार्केट ऊपर जाता रहेगा तो जाता ही रहेगा, ये नहीं है। मार्केट ऊपर भी जाएगा और उतना ही नीचे आएगा, या शुरुआत में नीचे जाएगा उतना ही ऊपर आएगा, जब मार्केट में बहुत बड़ा गैप अप या गैप डाउन होता है। अभी हम काम करेंगे, अभी हम चलेंगे हमारे 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहां पे चीजों को आप जब देखेंगे तो आपके दिमाग में आज की जो ये ताजा तरीन जो एक मार्केट का रुझान आज आया था वो बहुत, देखिए मैंने आपको कल एक बात कहा था कि मार्केट में बहुत अच्छे से जो आम, लोग जमते हैं, कौन लोग? पैसिव प्लेयर्स। ये पैसिव प्लेयर्स कौन होते हैं? ये पैसिव प्लेयर्स वो होते हैं, ये बड़े-बड़े ऑपरेटर्स होते हैं जो लोग अगले दिन अपने पोजीशन को कैरी फॉरवर्ड करते हैं। ये कैरी फॉरवर्ड करने का क्या मतलब हुआ कि ये लोग चाहते हैं कि यहाँ पे दोनों प्रकार के लोग होते हैं, समझिए, यहाँ पे दोनों प्रकार के लोग होते हैं। कहाँ पे? क्लोज पे, हर जगह पे नहीं, क्लोज पे बहुत ज्यादा यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड के पोजीशंस बनते हैं। या तो कल कैरी फॉरवर्ड का पोजीशन कहाँ बना था? इस जगह पे, ये जो ग्रीन कैंडल आप देख रहे हैं इस जगह पे 17 तारीख का। लेकिन मार्केट जैसा ही नीचे खुला, मतलब खुला तो फ्लैट खुला, और वहां से जैसे ही मार्केट इस लेवल को क्रॉस हो गया तो क्या हुआ, इस लेवल को क्रॉस होने के साथ साथ यहां पे जितने पैसिव प्लेयर्स थे उनका एसएल हिट हुआ, वो लोग मार्केट से बाहर निकल गए, मार्केट में और रुझान आया और तेजी आई नीचे की तरफ। शुरुआत में तो यहाँ पे थोड़ा बहुत कंसोलिडेट तो हुआ, लेकिन अब ध्यान दीजिए मैं जो बोलने वाला हूं आपको, ध्यान से देखिए। ये तो एक दिन पहले की बात मैंने आपको की, यहाँ पे उससे पहले दिन यहाँ पे और भी, क्योंकि बहुत सारे लोग एक ही दिन में अपने पोजीशंस को नहीं बेचते। जिस तरीके से सत-, अ, 16 तारीख को जितने भी यहाँ पे, अ, पुट राइटर्स थे उनका तो लॉटरी लग गया 17 तारीख को, वो उन लोग यहाँ पे अपने पोजीशन को काटे नहीं। लेकिन आज क्या हुआ, जैसे ही मार्केट इस पोजीशन के नीचे आया, मतलब सत्रह ता-, 16 तारीख को जितने पैसिव प्लेयर्स कैरी फॉरवर्ड करके गए थे उनका एसएल हिट हुआ, तो मार्केट में तेजी देखिए आप। ये मेन कारण होता है तेजी का। मतलब आज मार्केट ने लगातार पिछले 2 दिन के क्लोज पे जितने पैसिव प्लेयर्स थे, मतलब जितने बड़े-बड़े ऑपरेटर्स जो लोग अपना माल बेचे नहीं थे, रखे हुए थे, उनका एसएल हिट होते मार्केट में बड़ा एक मूव आया। तो इसलिए मैं बार-बार मैं, मैं जो एचसीएल का जो मैं फॉर्मूला आपको दिया ना मैंने, इसको कभी मत भूलिएगा। High previous day, high close और लो, ये बहुत ज्यादा मायने रखता है। देखिए आपको अगर ट्रेड लेना भी नहीं आता हो ना, आपको नहीं समझता है कि हम कहाँ कॉल बाय करें कहाँ पुट बाय करें, छोड़ दीजिए। लेकिन जिस वक्त मार्केट ये तीन जगह पे पहुंचता है तो मार्केट वहां पे ठहरता नहीं है, मार्केट वहां से तुरंत बहुत जल्दी निकल जाता है। क्यों निकलता है? क्योंकि वहां पे बहुत जल्दी पोजीशंस क्रिएट होने लगते हैं और पोजीशंस एग्जिट होने लगते हैं। आप समझ रहे हैं? पोजीशन क्रिएट होना और एग्जिट होने का मतलब है कि यहां पे जब आज मार्केट इस लेवल को जब क्रॉस कर रहा था, यहाँ पे पुट राइटर्स के एसएल हिट होने लगे, ये लोग पुट राइटर से कॉल राइटर बन गए, यहाँ पे भी सेम हुआ, इसलिए मार्केट में आपको बहुत ज्यादा रुझान दिखता है। अब देखिए ये जो मैंने एक ये जो मैंने एक सपोर्ट बनाया, ये सपोर्ट का बहुत बड़ा महंगा क्लाउड है, इसको अब तोड़ने के लिए मार्केट को सबसे पहले किस चीज की सहारे की जरूरत है? अगर मार्केट कल के दिन और बड़ा गैप डाउन के साथ खुलता है तो, पर गैप डाउन के, के साथ खुलने से ये बिल्कुल साबित नहीं होगा कि इससे आप पैसा कमा लेंगे, क्योंकि आप अगर पैसा कमाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको गैप अप और गैप डाउन के बीच का फासले का आपको जो नंबर है उसको देखना पड़ेगा। बहुत सारे लोग ना इस चीज को बिल्कुल बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते कितना बड़ा गैप अप और गैप डाउन हो रहा है, वो सीधा कूद पड़ते ट्रेड लेने में। तो ये काम मत करिएगा। अभी देखिए अगर मार्केट कल इसी रेंज से, आज का कैसा हुआ शुरुआत में, तो चलिए मार्केट आज जब खुल गया तो यहां से पोजीशन बना है, फिर यहां से बड़ा फॉल आया। चलिए यहां पे जितने लोग अपना प्रॉफिट आज लेना चाहते थे तो निकल गए, लेके निकल गए। बाद में क्या हुआ, ये स्ट्रेट कंसोलिडेशन है, मतलब सीधा मार्केट ने 2 3 4 घंटे का एकदम सीधा सीधा कंसोलिडेट किया। तो जो लोग आज एक्सपायरी के दिन भी पोजीशन को, बहुत लोग होते हैं कि उनको लगता है कि हाँ अभी ऊपर जाएगा, हाँ अभी नीचे जाएगा, उनका तो पूरा आज एसएल कट के खत्म हो गया वो। तो इसलिए एक बार जब आपके एक्सपायरी के दिन आपका पैसा बन जाता है तो जितनी जल्दी हो सके मार्केट से निकल जाइए और ओवर ट्रेड से बचे। अब देखिए कल अगर मार्केट, अगर कल फिर से इसी जगह से खुलेगा मार्केट, अगर कल मार्केट सपोर्ट, क्योंकि सपोर्ट ना बड़ा महंगा बड़ा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, अगर कल फ्लैट होता है तो मार्केट शुरुआत के 5 मिनट में आप थोड़ा नजर बनाइए, शुरुआत के 5 मिनट में अगर यहाँ पे मार्केट ऊपर की ओर जाता है तो मार्केट दोबारा ये जो कवरिंग है ना ये करेगा जरूर, मार्केट इसको भूला नहीं है। आज मार्केट ने एक चीज याद करके रखा है कि पिछले 2 दिन का एसएल हिट करके मार्केट यहां तक पहुंचा, ये, ये परसों का एसएल हिट किया, ये, ये कल का एसएल यहां पे हिट हुआ यहां से, तो मार्केट कम से कम इस रेंज को तो छूने जाएगा जरूर। अगर फर्स्ट 5 मिनट में फ्लैट ओपन होने के बाद मार्केट अगर ऊपर दिशा की ओर जाता है तो मार्केट इस रेंज को तो एक बार टच करने जाएगा ही, यहां पे वो रिटेस्ट करेगा जरूर। मतलब अभी का रेजिस्टेंस अगर हम देखेंगे कल का, अगर मैं कल की बात करूं तो यहां पे एक रेजिस्टेंस अब ड्रॉप बिल्कुल हो सकता है, वो होगा आपके इस रेंज पे। ये जो एक रेंज बना है अभी, ये, ये एक रेंज बना है, ये वाला याद रखिएगा, इसको आप, आप भूल नहीं सकते, इसको आप भूल जाएंगे तो कल बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि आपको इसको याद रखना ही पड़ेगा। ये रेजिस्टेंस एक नया बना है अभी, तो मार्केट अगर कल इसी जगह पे, ये आप देख के अपने चार्ट पे बना के रखिएगा, मतलब आपको कौन सा दिन का एसएल लेना है अभी, माफ कीजिएगा रेजिस्टेंस लेना है परसों का, तो मार्केट अगर फ्लैट खुलता है तो वो इस रेजिस्टेंस को कल रिस्पेक्ट करेगा जरूर, मतलब 44,200 के पास आके ठहरेगा जरूर, इस बात को आपको याद रखना है।
और फिर यहाँ पे अगर वो समय बिता के ऊपर चला जाएगा तो फिर गारंटी के साथ आप यहाँ पे कॉल लेके काम कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे शुरुआत में ही मार्केट अगर यहाँ से ऊपर जाके नीचे आने लगता है तो तुरंत पुट के तरफ मत जाइएगा। हो सकता है मार्केट शुरुआत में थोड़ा नीचे जाएगा, कंसोलिडेट करके फिर ये रिटेस्ट करके ऊपर जा सकता है। तो इसलिए क्योंकि मार्केट अभी सपोर्ट जोन पे एग्जैक्ट एक सरफेस पे आ चुका है, मतलब अंतिम, लगभग अंतिम सरफेस पे आ गया है, तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट यहाँ पे सबसे ज्यादा अगर कोई एक्टिवेट होगा वो होगा आपका कौन होगा यहाँ पे सबसे ज्यादा। देखिए बाय डिफॉल्ट का मतलब यहाँ पे ये हो जाएगा कि 44,000 पे ना सेलर्स तो होंगे, क्योंकि वो बाय डिफॉल्ट वो लोग होते ही है वहां पे, लेकिन उससे ज्यादा स्ट्रांग कौन रहेगा, कौन कौन लोग रहेंगे, बायर्स। मतलब ये हुआ कि अगर 43,950 के आसपास मार्केट अगर यहाँ पे खुलता भी है तो याद रखिएगा कल कंसोलिडेशन के चांसेस बहुत ज्यादा रहेगा। जब तक मार्केट इस रेंज को ब्रेक नहीं करता है तब तक आप पुट के तरफ मत जाइएगा। मतलब 850, 850, 850 याद रखिएगा। मार्केट अगर फ्लैट खुलने के बाद नीचे ओर जा रहा है तो जब तक वो 850 को नीचे क्रॉस नहीं करता है पुट मत लीजिए, तब तक तब तक थोड़ा वेट करिए, क्योंकि ये जो जोन है बड़ा स्ट्रांग बायर जोन है। अब अगर मार्केट शुरुआत में अगर हम ध्यान देते हैं अभी, अब पहले ही अगर गैप डाउन खुल जाता है तो सोचिए तो आपके पास अभी आपके पांच उंगली घी में होगा, क्योंकि यहां पे एक चीज समझिए, आज भी कॉल राइटिंग हुआ है, आज भी यहां पे यहां पे बहुत सारे पैसिव प्लेयर्स आज जमा हो गए हैं। तो आज जैसे यहां पे अगर मार्केट खुलेगा तो स्वाभाविक सी बात है यहां पर जितने भी यहां पे पुट राइटिंग करके गए हैं आज, मतलब जो लोग सोचते हैं कि मार्केट और ऊपर जाए, तो यहाँ पे पुट राइटर्स का सारा एसएल तो कल ही हिट हो जाएगा। तो जैसे हिट होगा तो आपको शुरुआत में बहुत बड़ा मोमेंटम नीचे की ओर दिखेगा अगर मार्केट गैप डाउन होता है। अगर पहले पांच मिनट में गैप डाउन होने के बावजूद भी अगर मार्केट ऊपर की ओर जा रहा है तब थोड़ा वेट करिए, क्योंकि मार्केट फिर इस लेवल को आके फिर वो एक तो रेस्पेक्ट करेगा, वहां से कंसोलिडेट करके ऊपर जाएगा, फिर आप कॉल लेके काम करिए। अगर मार्केट शुरुआत में गैप अप ओपन होता है, ये रेंज बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा कल के दिन। तो कल मार्केट अगर गैप अप इस इसके आसपास अगर कहीं ओपन हो रहा है तो थोड़ी देर यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे आप प्राइस एक्शन के बिना यहाँ पे आपके लिए काम करना बहुत ज्यादा भारी पड़ सकता है कल के दिन। अगर आप गैप अप के बाद पहले ही पहले पांच मिनट में ट्रेड लेने का सोच रहे हैं, भले आप 920 इस्तेमाल करिए, 923, क्योंकि यहाँ पे दोनों कल बहुत शानदार कसी तादाद में आएंगे, मतलब कॉलर्स, कॉल राइटर्स और पुट राइटर्स यहाँ पे, क्योंकि 44,000 पे ऑलरेडी बाय डिफॉल्ट वहां पे आपको सेलर्स मिलेंगे, तो इसलिए बहुत ज्यादा गैप अप जब मार्केट ओपन होता है तो तुरंत ट्रेड लेने मत जाइएगा।
अभी हम बात कर लेते हैं निफ्टी के बारे में। आज निफ्टी ने अपना क्लोज दिया है लगभग 19,668 पे, पर ये वाला जो क्लोज है यहाँ पे बिल्कुल भी सेलर्स मौजूद अगर होंगे भी, लेकिन ये एक सपोर्ट के पास, देखिए मैंने आपको कल भी कई बार कहा कि मार्केट इस रेंज के ऊपर काम कर रहा है। जब तक इस रेंज के ऊपर है मतलब मार्केट पूरी तरीके से सपोर्ट, मत अभी तक तो सपोर्ट जोन पे था, अभी थोड़ा सा नीचे आया है, उसके बावजूद भी उसके बावजूद भी मार्केट सपोर्ट जोन के पास ही है। मतलब यहाँ पे अभी भी बायर्स बहुत ज्यादा एक्टिवेट रहेंगे। ये कब तक एक्टिवेट रहेंगे? जब तक आपको यहाँ पे कोई एक शानदार तरीके से इस लेवल को ब्रेकआउट नहीं मिलता है। देखिए मैं आपको यहाँ पे एक चीज ड्रॉ करके दिखाता हूँ और उसको मैं एज ए सपोर्ट में रखूंगा तो आपको चीजें बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। ये जो रेंज है, इस रेंज का मैं सबसे पहले ना कलर बदल देता हूँ, तो कम से कम आपको ये समझ में आ जाएगा कि ये हमारा सपोर्ट जोन है। मार्केट को ध्यान से देखिए, अभी मार्केट जब तक इस रेंज के अंदर रहेगा ना, एक तो आपको मोमेंटम कम मिलेगा या फिर मार्केट में यहाँ पे बहुत ज्यादा बाइंग सेलिंग नहीं होगा, मार्केट एक ही जगह पे घूमता रहेगा। जब इस लेवल के नीचे, अभी तक इस लेवल के नीचे नहीं आया मार्केट, इसलिए मार्केट में आपको ऊपर बड़े-बड़े मोमेंटम नहीं दिख रहे हैं। जब तक आप इसके ऊपर ट्रेड ना करना शुरू कर दे या इसके नीचे ट्रेड ना करना शुरू कर दे। अगर कल मार्केट गैप डाउन होता है तो हमारे पास अब अगला आएगा यहां पर, ये वाला हमारा अगला रेंज रहेगा। उससे पहले एक रेंज और होगा, इसका सामना पहले करना पड़ेगा। तो कुल मिला के हमारे पास यहाँ पे दो मुकाम आ रहे, एक आ रहा है 19,480 का, या सीधा सीधा कहेंगे 450 के आसपास आएगा, और दूसरा होगा ये वाला 19,360। तो जब तक मार्केट इस रेंज के आसपास नहीं आता तब तक मार्केट में आपको ये सेलिंग थोड़ा सा जारी दिखेगा। अगर कल गैप डाउन ओपन होता है तो मार्केट के पास ये दो रहेगा। तो यहाँ पे अगर मैं दो, अगर आपको यहाँ पे दो हॉरिजॉन्टल लाइन अगर मैं बना के दिखा दूं, आपको चीजें और थोड़ा सा साफ नजर आएगा। ये हो जाएगा हमारा सबसे पहला कल का सपोर्ट, सपोर्ट नंबर वन, और ये हो जाएगा support number two. Support number two सीधा सीधा यहां तक आएगा, ये आएगा हमारा सपोर्ट नंबर टू। ये सिर्फ कल की बातें होगी। देखिए पहला वाला लाइन आएगा सपोर्ट नंबर वन, दूसरा वाला सपोर्ट नंबर टू आएगा। अगर कल मार्केट गैप डाउन ओपन होता है और नीचे की ओर जाता है तो इस लेवल को वो टकराएगा जरूर। यहां से और नीचे जाने में उसका थोड़ा दिक्कत होगा क्योंकि यहाँ पे बायर्स बहुत ज्यादा है। तो हो सकता है मार्केट दोबारा इसी क्लाउड के अंदर मार्केट दोबारा भेज दे। अगर दोबारा इसमें भेज देगा तो क्या होगा, आपका काम होगा कि आप बहुत ज्यादा क्वांटिटी के साथ ट्रेड ना करें। देखिए आज के दिन का Bank Nifty ने आज इसको नीचे लेके आया है। आज Bank Nifty का एक असर था निफ्टी के ऊपर जो उस हिसाब से काम करता रहा। अदरवाइज निफ्टी बहुत दिन से बुलिश ही था। आज भी बहुत सारी उम्मीदें थी निफ्टी से कि निफ्टी शायद आज इस क्लाउड को क्रॉस करके ऊपर जाएगा। क्योंकि आज फ्लैट ओपन होने के वजह से मार्केट आज शुरुआत से एक सेलिंग मोड में आ गया था।
रिकवर करने में या उसको थोड़ा वक्त मिला नहीं है, लेकिन निफ्टी अभी तक हारा नहीं है, बायर्स के हाथ में अभी भी है। तो बायर्स के हाथ में तब तक रहेगा जब तक इस रेंज, ये ये जो ये पूरा जोन ही आपको बायर्स का रेंज दिखाता है। मतलब यहाँ पे मार्केट हो सकता है नीचे आएगा, प्राइस एक्शन के साथ काम करेंगे तो फायदा बनेगा, लेकिन दिमाग में पहले से भर के रखेंगे ना मैं मार्केट शुरू होते मैं पुट लेके काम करूंगा, आपको फिर हारने से या आपका पैसा डूबने से आपको कोई नहीं बचा सकता है, क्योंकि मार्केट लगातार जब तक वो नीचे आएगा वो इन सपोर्ट्स को वो जरूर वैल्यू देगा। याद रखिएगा, बहुत बड़े-बड़े जब गैप डाउन गैप अप होते हैं तो मार्केट का रेंज भी वोलाटाइल, वोलाटाइल ज्यादा हो जाता है। मार्केट वोलेटिलिटी के साथ, यहाँ पे वोलेटिलिटी का मतलब बिल्कुल ये नहीं कि मार्केट एक दिशा में जाएगा, जो मैंने थोड़ी देर पहले बैंक निफ्टी के बारे में भी कहा है। जब मार्केट बड़े गैप अप ओपन होते हैं या बड़े गैप डाउन, तो मार्केट में ये सीधा-सीधा ऐसे आकार बनने शुरू होते हैं और यही समय होता है सबसे ज्यादा ऐसे हिट होने का। तो अभी हम काम करेंगे, अभी हम चलेंगे हमारे 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे। तो आज का दिन का जो मार्केट का एक मजेदार किस्सा ये रहा, देखिए लगभग बैंक निफ्टी और निफ्टी में आज लगभग लगभग सेम रहा, लेकिन शुरुआत में बैंक निफ्टी ने तो बिल्कुल शुरुआत से हथियार डाल दिए थे कि भाई पहले से नीचे आना है, लेकिन निफ्टी में ऐसा नहीं हुआ। निफ्टी में शुरुआत पहला कैंडल देखिए रेड होने के बावजूद भी उसके बाद धीरे-धीरे थोड़ा सा ऊपर गया और जिस वक्त उसको मौका मिला पिछले दिन के क्लोज को ब्रेक करके फिर वो नीचे आया, पर बहुत ज्यादा नीचे आया कि नहीं, बहुत ज्यादा नहीं आया। पूरे दिन भर में सिर्फ 100 पॉइंट का आज हेरा फेरी हुआ है। जहां पे बैंक निफ्टी में तो कहा 400 से गिरता हुआ मार्केट 400 के पास खुला, 400 से गिरता हुआ 800 के पास पहुंचा, लगभग लगभग 500 पॉइंट, 550 पॉइंट आप कह सकते हैं। पर निफ्टी का क्या हाल है, निफ्टी में सिर्फ और सिर्फ 100 पॉइंट का गिरावट आया। तो इसलिए यहाँ पे एकदम लाजमी बातें हैं कि यहाँ पे बायर्स बहुत ज्यादा एक्टिव है, बहुत रोक पा रहे हैं, ऐसा नहीं कि रोक बिल्कुल नहीं पा रहे, जहां पे बैंक निफ्टी में ऐसा नहीं हुआ है। तो इसलिए कल अगर इसी रेंज से कल मार्केट अगर खुलता है और शुरुआत का पहला 5 मिनट एक बार देख लीजिएगा, शुरुआत का 5 मिनट अगर बुलिश रहता है ना, तो फिर वहां पे आप आसानी से इस रेंज को जैसे मार्केट इस रेंज को जैसे क्रॉस कर जाएगा आपको एक अच्छा खासा मोमेंटम मिलेगा। अगर कल क्लोज के पास से मार्केट अगर शुरुआत में ऊपर जाता है तो ऊपर जाते जाते भी उसको उसके सामने ये वाला रेंज जरूर आएगा 19,820 का, तो यहां से मार्केट एक बार कंसोलिडेट दोबारा कर सकता है। और अगर मार्केट शुरुआत में गैप डाउन ओपन होता है और गैप डाउन ओपन होने के बाद तो आपको यहाँ पे बाय ऑन डिप का इंतजार करना है कि मार्केट गैप डाउन होगा और शुरुआत में नीचे आएगा, तो इस सपोर्ट को मार्केट अगर रेस्पेक्ट करके ऊपर जाने लगेगा तो यहाँ पे आप कोई कैंडल्स को देख के यहाँ पे आप कॉल लेके चलेंगे तो आपको यहाँ पे बहुत तेजी से फायदा होगा।
उसी तरीके से अगर मार्केट ऊपर की दिशा से अगर खुल जाता है, मतलब कहां से, लगभग यहाँ पे अगर गैप अप मार्केट खुलता है तो यहाँ पर आपके पास क्या चारा रहता है, यहाँ पर आपके पास सीधा सीधा सिर्फ कैंडल से काम नहीं चलेगा, प्राइस एक्शन के साथ ही काम करना होगा, क्योंकि मार्केट बायर्स के हाथ में है और ऑलरेडी यहाँ पे सेलर्स मौजूद होंगे। कहाँ पे, ये 19,900 के पास, या आप सीधा सीधा कहेंगे 20,000 के पास। तो यहाँ पे आपको सेलर्स भी मिलेंगे, बायर्स भी मिलेंगे, सब में एक समावेश होगा और वहां पे मोमेंटम हो जाएगा कम। तो प्राइस एक्शन के साथ काम करेंगे तो ज्यादा वहां पे आपके फायदा होने के चांसेस आपको ज्यादा रहेगा। तो कुल मिला के निफ्टी में थोड़ा सा आपको देख सुन के काम करना है तो जाके आपका बहुत अच्छा चीज हो सकता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं आपसे अगले वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।